नमस्कार, मैं विकास और आप मेरे साथ देख रहे हो Khabar Tahalka. अभी मैं मौजूद हूँ सफ़ीदों के विधायक अंटा गांव है, क्योंकि वो इस गांव से आते रहते तो सफ़ीदों में है, लेकिन हमारे अभियान के लिए मजबूत जो नेता माने जाते हैं, कदावर नेता माने जाते हैं, टाइम बताएगा कि इसके पाले में गेंद आती है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा की जब मैं बात करूं, खासम खास माने जाते हैं और भूपेंद्र सिंह हुड्डा सोनीपत से कांग्रेस के प्रत्याशी है। पूर्व में जो है दस साल मुख्यमंत्री रहे और ऐसे तीन बार जो है सांसद रोहतक लोकसभा से रहे। बताया जाता है कि देवीलाल जो कि बहुत बड़े और पूर्व जो है उप प्रधानमंत्री भी रहे, उनको भी उन्होंने जो है पटकनी दे दी थी। अरुण जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल।
धन्यवाद सर, आपका स्वागत है।
आप गांव में जा रहे हो, डोर टू डोर घूम रहे हो, किस प्रकार का जो है रिस्पांस लगता है?
सर गांव में तो एक तरफा लहर, जो लोगों में जुनून और जोश जो है देखने को मिलता है, बच्चों में, बुजुर्गों में, ऐसा हुड्डा साहब के नाम की एक आंधी सी चल गई है इस टाइप से। जैसे कल हमारी रथ यात्रा जो गांव में घूमी है तो उसमें जब देखने को मिला कि बहुत रियली में मतलब बहुत इतना उत्साह लोगों के देखने को मिला कि जैसे कि एक तरफा बस लहर बन गई हुड्डा साहब के सामने। ऐसे हुड्डा साहब के नाम पर और उनके काम पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि मतलब लोग उनके काम को देख कर करके उनके अनुयायी बन चुके हैं हुड्डा साहब।
अब भूपेंद्र सिंह का रथ जो है घूम रहा था और एक क्या लगता है इस रण में क्या अभी कौन लोग जो है विजयी रहे हैं?
सर इसमें तो सोनीपत लोकसभा से हमारे चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हमारे छत्तीस बिरादरी के नेता हैं, संघर्षशील नेता हैं, तो इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है कि कल जब उनकी रथ यात्रा थी सफीदों का हमारा एक तरफा माहौल बन गया है कल के इलेक्शन का।
अरुण खरब के बारे में बता दूं, ये एक स्कूल चलाते हैं, एक बीएसएम के नाम से इनकी संस्था है रामपुरा के अंदर। इनके जो संस्था द्वारा हज़ारों की संख्या में जो युवा निकल चुके हैं और रोज़गार पे हैं, कोई डॉक्टर है, कोई साइंटिस्ट है, कोई कुछ है। अब इन्होंने जो है राजनीति में आने का जो है मन बना लिया है। और भाई साहब क्या कुछ कारण है, क्या लगता है एजुकेशन से सीधा एंट्री मार ली?
सर एजुकेशन के साथ साथ एक ये भी एक सामाजिक सेवा है। समाज की सेवा करना राजनीतिक सेवा नहीं, एक सामाजिक सेवा है। मैं इसको स्कूल के साथ साथ इसको सामाजिक सेवा मानता हूँ कि पहले बच्चों की सेवा की है, अब समाज की सेवा हम जाकर करके कहीं अगर हमारे को कोई जिम्मेवारी मिलती है तो हम समाज की सेवा भी करना चाहते हैं। जब हम डोर टू डोर जाते हैं, लोगों को थोड़ा सा बोलते हैं कि हुड्डा साहब मैदान में उतरे हुए हैं लोकसभा के, तो वो लोग बोलते हैं कि ये आम चुनाव नहीं है, हमने हुड्डा साहब को बहुत भारी मतों से जिता कर करके और उनके सिर पर ताज बांधने का काम करना है। तो लोगों की मन की इच्छा है ये।
मतलब नाम बड़े होने की वजह से लोग वोट दे या काम बड़े होने?
नहीं, काम की वजह से सर। देखिए छत्तीस बिरादरी के लोगों के लिए दस साल तक उन्होंने काम किए हैं, तो मतलब मैं ये मानता हूँ कि लोग उनके काम से उनको एक तवज्जो देते हैं और एक सहनशील, एक मधुर भाषी, एक अच्छे, एक सॉफ्ट नेचर के मुख्यमंत्री रहे हैं।
क्या कुछ संदेश लेके लोगों के बीच आप लोग जा रहे हो?
हम जो हुड्डा साहब ने 10 साल जो कार्य किए हैं उनको लोगों को जाकर के बताते हैं कि जैसे हमारे सफ़ीदों लोग कॉन्स्टिट्यूएंसी की हम बातचीत करते हैं, सफ़ीदों के अंदर स्टेडियम बना, स्टेडियम के बाद हॉस्पिटल बना, लड़कियों का कॉलेज बना, हमारा यहाँ गांगोली के अंदर जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का एक जो है ना वो लगाया। तो अगर ये सारी चीज़ें दूर कर दें तो आप ये बताइए बीजेपी के कौन से काम जो है ना सामने हैं यहाँ पर? चार साल के दौरान कोई भी ऐसा काम नहीं करवाया है जो कि सारे के सारे हुड्डा साहब का ही काम करवाए हुए हैं।
अरुण भाई, क्या कुछ संदेश आप अपने कार्यकर्ताओं को और हमारे दर्शकों को?
मैं तहलका जो हमारा चैनल है, मैं इससे लोगों को संदेश देना चाहता हूँ कि ये जो हमारा एक टीवी चैनल है, ये बहुत अच्छा एक लोगों की आवाज़ को समाज में हर लोगों की दुख सुख की बात को हर ए, समाज में पहुंचाने का काम करता है। और मैं आपको विशेष बधाई देता हूं कि आपने जो चैनल शुरू किया है, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ में हैं।
आप क्या संदेश देना चाहोगे?
सर, हमारी सरकार बनी तो संदेश तो ये है कि लोगों के लिए अब अच्छे दिन जो मोदी साहब ने बोले थे कि अच्छे दिन आएंगे, हम कहते हैं कि बुरे दिन जाएंगे और अच्छे दिन अब आएंगे। जब चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा के मुख्यमंत्री बनेंगे, संदेश देना चाहते हैं।
ये थे हमारे साथ अरुण खरब जी, जो कि सिंह हुड्डा के खासम खास में से एक माने जाते हैं, क्योंकि मैं तो अक्सर इनको कभी फेसबुक पे एक देखता हूँ, कभी लाइव होते रहते हुड्डा साहब के साथ। लगातार ये मुझे लगता है हर तीसरे चौथे दिन जो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ घूमते हैं, रहते हैं। और इनका जो है साफ तौर पे कहना है कि आने वाली जो सरकार है, आने वाला जो एमपी है वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा होगा और प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो है प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे। और आप मेरे साथ जो है लगातार जुड़े रहे और देखते रहिए Khabar Tahalka. आपका धन्यवाद।